असलाम लेकुम क्लास क्लास 10 बाइलोजी लेक्टे नमबर 1 और चैप्टर नमबर 12 आज हैं नुई चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं यह चैप्टर डेटिड है कोडिनेशन और कंट्रोल के इस चैप्टर में हम देखेंगे कि आर्गन और आर्गन सिस्टम कैसे मिलकर काम करते हैं यह कैसे एक दूसे एक साथ कोडिनेट करते हैं कोडिनेशन की टाप्स डिसकस करेंगे हाई हुमन नर्वस सिस्टम स्टडि करेंगे रिसेप्टर्स डिसकस करेंगे यूमन्स में एंडिप्रानि सिस्टम को डिसकस करेंगे और साथ नर्वस डिसाडर्स डिसकस करेंगे जैसा के हम ग्रेड नाइन में डिसकस कर चुके हैं चैप्टर नमबर वान में लेवल अफ आउगनाइजेशन में डिसकस किया था कि individual level को कि individual level में हमने discuss किया था कि एक जानदार तब ही independent कहलाता है जब इसमें organ और organ system मिलकर काम करते हैं tissue और cell मिलकर काम करते हैं organally और molecule साथ bio elements मिलकर काम करते हैं इसको कहते हैं कोडिनेशन कि जब आर्गन और आर्गन सिस्टेम और कार ही होते हैं इसम नहीं होता है कि इन सबका फंक्षउन एक दूसरे से कोडिनेट यानि के रापते में है। हमारी बादी में कोई बी आर्गन नहीं हैं एक आरगन दूसरे आरगन से कौाडिनेशन में होता है और यह उस जानदार को इसका बिल मिनाती है कि वो एज आ यूनेट बहेव करें यानि के वो यूनेट एक सिंगल यूनेट की दरहां बहेव करें जस्ट बिकाज आफ कौाडिनेशन के यह सिर्फ मुम्किन है कौाडिनेशन की ही वज़ा से अगर हम इदर एक्जामपल ले लें एक क्रिक्टर की कि जब एक क्रिक्टर बाल पकरने के लिए बागता है तो इसमें काफी ज्यादा मसल्स की मूवमेंट होती है सेंक्रो मसल्स ऐसे होते हैं जो के कंट्रेक्ट और रिलेक्स करती है कि जब क्रिक्टर बाल पकरने के लिए बागता है तो इसके दिल की दरकन तेज हो जाती है इसकी सांस की रिफ्तार भी तेज हो जाती है और रेस्परेशन का अमर भी तेज हो जाता है क्योंकि इसके लिए एनर्जी की जरूरत होती है और इसको पूरा करने के लिए सांस तेजी से चलता है ज्यादा से ज्यादा अक्सिजन को सप्लाइ करने के लिए हार्ट बीड तेज हो जाती है और ज्यादा से ज्यादा एटपी एनर्जी प्रड्यूस होती है एजर जर बाड़ी में टंपरेचर भी हाई हो जाता है टंपरेचर को नार्वर्ण करने के लिए स्वेट ग्लैंड हर्कत में आते हैं विसम को कूल डॉन करते हैं और यह तमाम आर्गन और आर्गन सिस्टम मिलकर काम करते हैं जब वो इंसान बागेगा इसमें क्या होगा मस्क्रर वर्क होगा जिसकी वज़ा से क्या हो रहा है रेस्पारेशन ज्यादा होगी रेस्पारेशन के ज्यादा होने के साथ सेंसिस भी कामकारी होती है जैसा के अगर वो बाग रहा है तो देख भी रहा है सुन भी रहा है और सोच भी रहेगा और यह भी देखेगा कि बाल कितर जाके गिरेगी उर इसमें length plus time of coordination भी आता है कि इसमें muscles का time कितना होगा contractor और relaxation में कि कितने ज्यादा muscles contract होँगे और कितनी देश के लिए होँगे और इनको control किया जाएगा नर्वस सिस्टम की मदद से और इसके साथ साथ इसमें बाड़ी में सिस्टम भी तेज होता है अगर हम सेक्ट एक्जाम पर इसके देखें राइटिंग की कि स्पोस्ट आड़ आप क्या का रहे हैं कुछ लिख रहे हैं तो हमारे हाथ और हाथ के साथ हमारे फिंगर्स, हमारे मसल्स, हमारे आईज वगेरा और हमारे थिंकिंग के साथ मिलकर काम करते हैं और तब ही मूवमेंट पैदा होती है मिन के इस प्रासेस के दुरान हमारे मसल्स, आईज, थार्स, क्लैबरेशन करती है और इंट्रेक्ट करती है मूवमेंट के साथ नेक्स्ट हम अगर इसकी प्रापर डेफिनेशन देखें कोडिनेशन इड्वेल वेन आपार्डी वर्क एज़ वन यूनेट एंड इस आरगन वर्क इन हार्मानी विद इच अदर के कोडिनेशन तब पैदा होगी जब एक जिसम एक यूनेट के तोड़ पर काम करता है और इसके तुमाम आरगन मिलकर काम करते हैं मिनके अगर हम कोडिनेशन की सिंप्ली बात करें के बाडी के सेल्स आरगन और आरगन सिस्टम का मिलकर काम करना कोडिनेशन कहलाता है नेक्स हम डिस्कस करते हैं टाइपस आफ कोडिनेशन की टू फर्दर टाइपस हैं एक हमारे पास नर्वस कोडिनेशन है रेक हमारे पास कैमिकल कोडिनेशन है नर्वस कोडिनेशन में जो होती है यह brought about by nervous system कि nervous coordination जिसमें nervous system क्या करता है के nervous coordination में क्या शामिल होगा nervous system और अगर हम chemical coordination की बात करें तो chemical coordination brought about by endocrine system के chemical coordination में endocrine system involved होगा जामिलों की बार्णी में दोनों तरह की coordination के system होते हैं कि एनिमल्स में ये coordination दोन तरह की होती है nervous coordination भी होती है और chemical coordination भी होती है लेकिन अगर हम plants की बात करें और other microorganism की बात करें तो उसमें सिरफ chemical coordination होती है प्लांट में सिरफ कौन सी कोडिनेशन होती है? केमिकल और सार माइक्रो आर्गनिजम में जिनिस हैलर्ट जानतारान। में भी कोडिनेशन होती है और इनमें स्ट्रिमलाई के खिलाफ रिस्पांस केमिकल्स के जरीए होता है नेक्शन डिसकस करते हैं कोडिनेटीड एक्षर रिसेप्टर ये ऐसे आर्गन है जिनका बन्यादी काम स्ट्रिमलाई को डिटेक्ट करना के रिसेप्टर क्या करते हैं डिटेक्ट स्ट्रिमलाई इनके अगर कोई चेंज आ जाए कोई तबदीली आ जाए तो इस तबदीली के अंताबिक बाडी को इसमें डालना के बाहिर वाले तबदीली को रिस्पांस करने के काभी बनाता है बाडी को एस यार्गर्ण को रिसेप्टर कहते हैं जो के डिटेक्ट करते हैं एनी चेंज को में के स्पेसिफिकली बिल्ट टू डिटेक्ट एनी स्टिमुलाई ये क्या करते हैं होते हैं स्पेसिफिकली डिटेक्ट करते हैं या फिर बिल्ट टू डिटेक्ट एनी स्टिमुलाई या फिर पर्टिकुलर स्टिमुलस को और इसमें जो आर्गन्स होते हैं जो मक्सूस होते हैं वो हमारे पास कोई आर्गन भी हो सकता है मिसाप्टर में कोई टिश्यू भी हो सकता है या फिन कोई सेल भी वो सकता है जो के सिंग्मिलाई को डीड़क करें स्टीम्लाई का पता लगाए मिसाल के तोर पर आपको हेर चाने संपढर करते हैं साूंड को आईज हमारी क्या क्या करती है रोशनी को विज्युलाइस करती हैं इमीज की विज्युलाइलजेशन में हेल्प करती हैं ऐसे ही मादा नोस है जो के एर में मजूद कैमिकल को डिठेक्ट करते हैं के पॉकान आवास की लहड़ों को और आंखें रोशनी के रिस्ट्रीम नाई को डिटेक्ट करती हैं और नाप वा में मुझूद केमिकल्स का पता दगाते हैं ऐसे अर्गन्स या पी टीशू या सेख जो स्टिमलेस की खास इक्साम का मलूम करने के लिए मक्सूस हों उन्हें रिसेप्टर कहते हैं इसमें हमारे पास एक्जामपल आ जाती है एर की आइस की एंड साउंड नोस तीनों आर्गन्स क्या करते हैं डिटेक्ट करते हैं स्टिमो लाइको के बाड़ी में स्किन में रिसेप्टर्स मुझूद हैं जो के ताच के लिए संस्टिव हैं पेन के लिए संस्टिव हैं और टैंपरेचर के लिए भी संस्टिव हैं यह खास किसम पर मसल्स जो के स्किन में मजूद होते हैं यह आर्गन की एक्जामपल है पिर जैसा के हमें डिस्कस किया था कि कान का रिसेप्टर जो के सौंग को डिडेक्ट करते हैं, आंग के रिसेप्टर जो के देखने में विसिवर लाइट को डिडेक्ट करते हैं, इमिज की विजुलाजेशन में मतद देते हैं, नेक्स हम डिस्कस करते हैं कोडिनेशन को या यह ऐसे आर्गन्स हैं जो के स्टीमलाई से मैसिज को रसीव करते हैं कैसे आर्गन्स जो रसीव करते हैं पर्टिकुलर स्टीमलाई को इनकी इंफरमेशन को और फिर आर्डर देते हैं इसमें मार्बास नर्वस सिस्टम में इनके नर्वस को और जो के इंफरमेशन लेते हैं और स्टीमुलाई की इंफरमेशन को रिसीव करने के बाद इसको और करते हैं रीड करते हैं डिकॉर्ड करते हैं अंडरस्टैंड करते हैं और इसके मताबिक खास आर्गन को आडर देते हैं ताके इसका इसका रिस्पांड दे सके इसका रिद्धी अमल दे सके में इनके इसमें यह क्या रिसीव करते हैं यह रिसीव करेंगे रिसाप्टर से इंफर्मेशन को रिसीव इंफर्मेशन किसे रिसाप्टर से और रिसाप्टर से इंफर्मेशन रिसीव करने के बाद यह मैसिज भी एकती है किसी आर्गन को, ताके आर्गन क्या ले, एक्षन ले, रिस्पांस, एक्षन, इसमें मारे पास टू कॉडिनेशन इर्वाल है, एक नर्वस कॉडिनेशन और सेकिंड केमिकल कॉडिनेशन, नर्वस कॉडिनेशन में हमारे पास, इन्वाल है, ब्रेन प्लस स्पाइनल कार्ड, ब्रेन और स्पाइनल कार्ड क्या करते हैं, इंफर्मेशन को रिसीव करते हैं, नियूरांस के थुरू और इंफर्मेशन, नर्व इंपल्स की सुरत में वसूर होती है, और मैसिज बेज़ती है, और अर्डर देती है, ताके प्रापर एक्शन लिया जाए, दूसरी हमारे पास इसमें कॉडिनेशन है, वो है केमिकल कॉडिनेशन, केमिकल कोडिनेशन में बहुत से एंडोक्राइञ कॉडिनेटर्स इनृवाल में, इसमें क्या इनृवाल में है, एंडोक्राइञ सिस्टा, ये कौार्डिनेटर्स मुख्तलिफ केमिकल्स की सुरत में इंफर्मेशन को रसीब करते हैं और ब्लड में मक्सूस हार्मोन्स के थुरू खारिज करके पेगामात बेचते हैं इसमें जो मैसेज रसीब करेंगे वो केमिकल्स की सुरत में करेंगे और इदर chemical score होंगे हार्मोन्स होंगे जबके nervous coordination में information जो receive हो रही थी वो neurons के through थी और next information वो बेते थे वो nerve impulse की सुरत में इदर chemical की सुरत में receive करते हैं और हार्मोन्स की सुरत में नेक्स्ट आगे किसी आर्गन को बेखते हैं ताके उदर एक response किया जाए तब आमल दे सकें